हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जहीर, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cap of education. आज हम लोग Model Paper जो 2021 का आया है उसके सारे ऑब्जेक्टिव का solution देखेंगे। उन सारे ऑब्जेक्टिव का आंसर जो है हम लोग यहाँ पर करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कोई भी Model Paper किसी भी बोर्ड एग्जाम के लिए, क्योंकि Model Paper के हिसाब से इसी के पैटर्न पर जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। इसीलिए हम लोग Model Paper को जो है अच्छे तरीके से देखेंगे, समझेंगे और पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें टोटल 100 क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ 50 ही क्वेश्चन बनाना है। इसमें से सिर्फ आपको 50 क्वेश्चन बनाना है। तो बहुत ही इजी पैटर्न है, है ना, बहुत इजी है। 100 में से 50 बनाना बहुत आराम से आप कर लोगे सारे क्वेश्चन को। तो देखते हैं एक एक क्वेश्चन को, एक एक क्वेश्चन को समझते हैं। थोड़ा सा स्पीड पढ़ाऊँगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, तो हम लोग आंसर देखते हुए चलेंगे कि किसका क्या आंसर होगा और नहीं होगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है the nurse will give him the medicine tomorrow. तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन में एक मिनट, इस क्वेश्चन में जो है दिया हुआ है the nurse will give him the medicine tomorrow. ये यहाँ पर क्या है तो आपको नज़र आ रहा है ना, ये पैसिव वॉइस है। और जब पैसिव वॉइस है तो एक्टिव से पैसिव चेंज करने के लिए जितने भी हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं ना, उन सारे हेल्पिंग वर्ब्स पे आप ध्यान दीजिएगा कि एक्टिव से वो पैसिव में कैसे चेंज होता है। ठीक है, तो लगभग पैसिव वॉइस, लगभग वॉइस जो है ना उसी से आपका सॉल्व हो जाएगा। अब जैसे यहाँ ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे एक्टिव वॉइस जो है इसमें विल दिया हुआ है, तो पैसिव में विल भी होगा। तो यहाँ ही इज है तो होगा नहीं, यहाँ ही हैज़ है तो होगा नहीं, यहाँ, यहाँ ही में है तो होगा नहीं। तो he will be given the medicine by the nurse tomorrow. Option number B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है dash you bring some coffee for me. यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया हुआ है ना, ये आपके Model Paper से क्वेश्चन दिया हुआ है। मॉडल मतलब मॉडल्स मॉडल्स भाव से क्वेश्चन दिए हुआ है। तो मॉडल से जो है क्वेश्चन, तो इसमें याद रखिएगा कि जब भी हम पोलाइट होकर कोई भी बात किसी से कहते हैं, पोलाइट होते हैं, है ना, तो वहाँ पर हम वुड का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number third, I found this ring while I dash in the garden. तो I found this ring while I was digging in the garden. मैंने ये रिंग पाया जब मैं गार्डन में जो हूँ गड्ढा कर रहा था। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 4। She said to the boy did you do this. यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये क्या है, तो choose the correct indirect narration है। यहाँ पर ये इनडायरेक्ट नरेशन दिया हुआ है, है ना, ये इनडायरेक्ट नरेशन है।
तो इनडायरेक्ट नरेशन में आपको क्या-क्या ध्यान देना है, आपको ध्यान देखना है कि यहाँ अगर सेड है तो इधर टेंस चेंज होगा, दूसरा अगर इंटरोगेटिव है तो इधर सेड के जगह होगा या से होगा या सेज होगा, तो उसके जगह आस्क, आस्क या आस्क्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है ना इंटरोगेटिव है और दूसरा इन्वर्टेड कॉमा जो है ना ये, ये दोनों साइड में जो लगा रहता है ये हटके जो है ना इफ़ बन जाएगा। तो चलिए देखते हैं ये सब कौन से ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर ए है she asked the boy that, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर तो सही है आस्क्ड लगा हुआ है लेकिन दैट लग गया है और यहाँ टेंस भी चेंज नहीं हुआ है। She asked the boy if he did that, तो यहाँ पर ठीक है आस्क्ड भी लगा इफ़ भी लगा, लेकिन यहाँ डिड जो है टेंस चेंज नहीं हुआ। यहाँ she asked the boy if he had done that, तो यहाँ ठीक है आस्क्ड भी लगा इफ़ भी लगा और पास्ट इंडेफिनिट टेंस था तो इसको पास्ट परफेक्ट में बनाया गया, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। She told me boy then he had done that, तो ऑप्शन नंबर डी तो होगा ही नहीं। चलिए तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है this flowers sweets, this flower dash sweet, तो दिस फ्लावर्स स्मेल स्वीट्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए he was out of parole, यहाँ पर समझिएगा पैरोल जो है ना, पैरोल, ये पैरोल वर्ड का मतलब क्या होता है। देखो पैरोल वर्ड जो है ना, पैरोल वर्ड का मतलब आ, <clears throat> ये जो पैरोल है, ये पैरोल शब्द का मतलब होता है किसी शर्त पे जो है ना कैदी को जब छोड़ा जाता है, किसी शर्त पे किसी भी कैदी को जब जेल से छोड़ा जाता है तो उसको ही पैरोल पे कहते हैं कि पैरोल पे छोड़ा गया है। तो यहाँ पे देखो कांस्टेंट नहीं होगा, कांस्टेंट नहीं होगा, प्लंग नहीं होगा, टू टर्न इनटू स्टोन भी नहीं होगा, तो क्या होगा, कंडीशनल रिलीज ऑफ प्रिजनर। अभी हम लोगों ने पढ़ा किसी शर्त पे कैदी को छोड़ना, प्रिजनर मतलब कैदी, तो यहाँ पर किसी भी कंडीशन पे शर्त पे जो है कैदी को छोड़ना ही क्या कहलाता है, पैरोल कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं, चूज द करेक्ट सेंटेंस। यहाँ पे करेक्ट सेंटेंस बोलता है, पॉजिटिवनेस जो होता है ना, पॉजिटिवनेस जो है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पॉजिटिवनेस एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। The possessiveness often leads to problem between friends, possessiveness often leads to problem between friends, और possessiveness often leads to problem between friends and possessiveness often lead to problem between friends. सबसे पहली बात याद रखिए कि पॉजिटिवनेस जो है ना वैसे ही एब्स्ट्रैक्ट नाउन है जैसे एक ब्रेवरी है, जैसे काइंडनेस है, जैसे ऑनेस्टी है, ठीक है ना। तो ये सब जैसे पॉजिटिव एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, वैसे यहाँ पे पॉजिटिवनेस भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है ना। यहाँ पे अधिकार का भाव प्रकट करना होता है इसका मीनिंग, और जो भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है ना उससे पहले हम आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर द तो होगा ही नहीं, है ना, अ भी नहीं होगा, एन भी नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। इसमें कोई आर्टिकल लगा हुआ नहीं है। Possessiveness often leads to problem between friends, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है।
चलिए क्वेश्चन नंबर आठ है, they are pretty they are intelligent, choose the correct option. यहाँ पर बोल रहा है करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग इसका सही ऑप्शन क्या होगा। They are pretty but intelligent, option number A नहीं होगा। They are pretty as well as intelligent, intelligent and pretty are they, pretty are they and as well as intelligent. तो यहाँ पर सही आंसर जो हो जाएगा ना, they are pretty as well as intelligent, option number B जो है एकदम सही है, एकदम सही कॉम्बिनेशन है। चलिए, वे लोग खूबसूरत के साथ साथ, वे लोग अच्छे के साथ साथ क्या हैं, तेज भी हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, Sumit, Sumit is a hard dash to crack. तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर है वॉलनट, नट, आलमंड या केशव। तो इसका जो आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल सही है। Sumit is a hard nut to crack, hard nut to crack जो है ना इसका सही आंसर होगा। हार्ड नट टू क्रैक का मतलब होता है आ, किसी भी काम को करने में जब बहुत ज़्यादा कठिनाई होती है ना तो वहाँ पर हम लोग हार्ड नट टू क्रैक का जो है यूज़ करते हैं, ठीक है। मतलब कोई बहुत ही कठिन टाइप का काम दे दिया, कठिन टाइप का काम हो तो वहाँ पर यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं दस। He drove from Maharashtra dash Karnataka without stopping, Karnataka without stopping to rest. तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ना किसी एक जगह से दूसरे जगह जो है ना डिस्टेंस की बात हो रही है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, Delhi to Mumbai, UP to Bihar, इस टाइप से कहते हैं ना। तो जब डिस्टेंस वाली बात आती है ना तो यहाँ पर टू का यूज होता है, प्रीपोजिशन टू लगाएंगे। Option number C is the right answer. Question number ग्यारह है, choose the correctly spelled word. यहाँ पे स्पेल्ट वर्ड आप, स्पेल्ट वर्ड आपको चूज करना है। तो देखो यहाँ पर जो स्पेल्ट वर्ड है ना उसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number C. Option number E बिल्कुल सही है। बात को मतलब कहते हैं इसको डींग हाँकना, बात को बढ़ा चढ़ा के कहना है ना, ये इसका मतलब होता है। Option number C is the right answer. Choose the correct synonyms of deny. Deny का सिनोनिम्स क्या होता है? यहाँ पे जो ये वर्ड दिया हुआ है ना, इसका, इसका हिंदी मीनिंग होता है इनकार करना। इनकार करना जब इसका हिंदी मीनिंग है, ठीक है, तो इसका हिंदी मीनिंग है इनकार करना। तो ऐसे ही कोई एक शब्द को, और कौन शब्द है जिसका मीनिंग भी सेम होता हो, है ना, मना करना या इनकार कर, इनकार करना। तो देखो रीगेन मतलब प्राप्त करना, रिपेयर भी नहीं होगा, रिड्यूस भी नहीं होगा, तो बच गया कौन, रिफ्यूज़, यानी कि इसका सही आंसर है रिफ्यूज़, है ना। इसका मतलब भी वही होता है, मना करना या इनकार करना। Give one sub, one word substitution for a person who sells and arrange cut flowers. A person who sells and arrange cut flowers उसे क्या कहते हैं? तो फ्लोरिस्ट कहते हैं। Option number A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, either my shoes और your coat dash always on the floor. तो यहाँ पे देखिएगा ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट यानी सिंटेक्स का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है वो क्या है, सिंटेक्स का क्वेश्चन दिया हुआ है। इसका चूज द करेक्ट ऑप्शन करना है, ठीक है। तो उसका पहला ऑप्शन है आर है, दूसरा ऑप्शन इज है, तीसरा नंबर हैज है, चौथा है हैव। तो यहाँ पे देखिएगा इसके हिसाब से सब्जेक्ट यहाँ पे सिंगुलर है ना, ईच आइदर के साथ जो दूसरा सब्जेक्ट होगा अगर वो सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर यूज होगा, अगर वो प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल यूज होगा। तो यहाँ पर ये Your coat is singular, तो यहाँ पे we will use singular verb, यानी कि option number B is the right answer. यहाँ पर चौदह जो क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। This girl is very intelligent, this girl is very intelligent, choose the correct antonyms of underline word. यहाँ पर फिर से देखिए एक एक वर्ड दिया हुआ है इंटेलिजेंट और बोलता है इसका एंटोनिम्स, इसका उल्टा क्या होगा। तेज है तो इसका उल्टा हो जाएगा डल, है ना, डल हो जाएगा इसका antonyms. Mohan said to Shyam good morning how do you do. तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे जो है ना choose the correct indirect narration कहने कर रहा है, कह रहा है करने को। तो देखो good morning how do you do, ये हम क्या, ये हम जो है किसी को विश करते हैं, ठीक है। जब विश करते हैं तो समझ गए हैं यहाँ पे विश वाली बात है, तो वैसा ही कुछ जो है चेंज हुआ होगा डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन में, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए है Mohan wished Shyam good morning and asked him how he was, तो ये बिल्कुल सही लग रहा है। दूसरा देखते हैं तो आज तो होगा नहीं, विश्ड कर रहा है। मोहन टोल्ड भी होगा नहीं, विश्ड कर रहा है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए ही सही है, बाकी बाकी डी जो ऑप्शन है उसको भी एक बार देख लेते हैं। तो Mohan wished Shyam good morning and asked him how he was, तो देखो ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, मतलब सेम है, तो ऑप्शन नंबर सी भी इसका जो है वो राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं seventeen, choose the correctly spelled word. यहाँ पे फिर से स्पेल्ट वर्ड है कि सेमिनार का स्पेल्ट वर्ड, सही स्पेलिंग क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। She is not dash popular singer, choose the correct option. यहाँ पे she is not dash popular singer, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर जो है एक मिनट, यहाँ पर जो है, यहाँ पर सिंगर है, है ना, सिंगर एक नाउन है, उससे पहले एक एडजेक्टिव आया है, यहाँ पे हम ए या एन का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर पॉपुलर है ना, तो साउंड के हिसाब से अ यूज होगा, she is not a popular, है ना, अ पॉपुलर सिंगर, यानी कि option number A is the right answer. Question number nineteen, one of the boys dash selected, one of the boys dash selects, one of के साथ singular verb was selected. Choose the correct sentence. Sugandha is more intelligent than Rita, Sugandha is far intelligent Sugandh than Rita, Sugandha is much intelligent, Sugandha is more intelligent from Rita. Comparative sentence दे रहा है, Sugandha is more intelligent than Rita, जो रीता जो है ये एकदम बिल्कुल सही आंसर है, यानी बीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक ट्वेंटी वन देखते हैं, dash beware of false friends. यहाँ पे चूज द करेक्ट ऑप्शन. तो देखो बोल रहा है कि बुरे दोस्तों से सावधान रहना चाहिए हमें, है ना। तो यहाँ पे along with, at once, above all और ऑल अलोंग, ऑल अलोंग, चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है। तो देखो अलोंग विद साथ साथ तो रहना नहीं चाहिए, उनसे सावधान रहना चाहिए, तो अलोंग विद तो होगा ही नहीं। फिर हम बात करें इस एट वंस का, तो एट वंस भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसका मतलब भी होता है जल्दी, मतलब एकदम इमीडिएटली, तुरंत, है ना, तो ये भी नहीं होगा। और ऑल अलंग मतलब होता है स्टार्टिंग से, मतलब शुरू से ही, तो इसका भी नहीं होगा। यानी एबव एबव ऑल पे ध्यान दें तो एबव ऑल जो है ना, इसका मतलब होता है, इसका जो मीनिंग होता है वो होता है खासकर, यानी कि जब हम कहते हैं ना कोई बात की खासकर हमें ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही आंसर है, above all beware of false friends. Dash I came to my house the door was open, choose the correct option. यहाँ पर dash I came to my house यानी कि मैं आया घर, the door was open, door जो है, गेट जो है वो खुला हुआ था, तो इसका सही answer option number B, when I came to house, जब मैं घर आया। We dash respect the elders, choose the correct auxiliary verb. यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब चूज करना है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option number A, we should respect the elders, option number A. Has the report been finished by you, has the report been finished by you, choose the correct active voice. यहाँ पे एक्टिव वॉइस है, देखो पैसिव वॉइस में पहले से दे दिया है, ये पैसिव वॉइस में दिया हुआ है, तो यहाँ ध्यान दीजिए हेल्पिंग वर्ब पे हैज़ है और बीन है, है ना, तो इसका जो एक्टिव रहा होगा वह तो या तो हैव रहा होगा या हैज़ रहा होगा ऑब्जेक्ट के, यहाँ सब्जेक्ट के हिसाब से। तो चलिए देखते हैं, हैड यू फिनिश्ड तो हैड, तो यहाँ पे हैड तो होना ही नहीं है। फिर आते हैं डिड भी होना ही नहीं है। फिर आते हैं हैव यू फिनिश्ड या फिर has the report finished by you. तो देखो यू जो है वहाँ ऑब्जेक्ट है, यू ऑब्जेक्ट है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी जो है वही इसका सही आंसर होगा, यानी कि have you finished the report इसका बिल्कुल सही आंसर है, have you finished the report, है ना। ये नहीं हो सकता है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यहाँ जो है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यू था तो जो सब्जेक्ट बनेगा ना, तो वो सब्जेक्ट बनाया ही नहीं इधर। Question number 25, she is careful dash her her studies, choose the correct preposition. यहाँ पर शी इज केयरफुल, केयरफुल के साथ हो जाएगा about, she is careful about her studies. They will have a party in which all of dash friends are invited. They will have a parties, they will have a parties there, there in which all of their friends are invited. Option number D is the right answer. यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दे का पॉजिटिव बनेगा their. Those are probably the dash curtains in the stores. यहाँ पे क्या सही आंसर होगा, those are probably the fanciest, fancy, fanciest, most fanciest. तो यहाँ पर सही आंसर जो है ना फैंसी का फैंसीएस्ट होगा, यानी कि option number C. Try to do it without dash too much noise. Try to do it, try to do it without making, यहाँ पे ये जीरन का यूज करेंगे option number A, try to do it without making too much noise, है ना। इसे करो बिना कुछ, मतलब इसे करने की कोशिश करो बिना ज़्यादा हल्ला किए हुए।
Fat smile those who grapple with real, realities of life. Twenty nine, twenty nine का देखते हैं। देखो इसका मतलब क्या होता है पहले समझ लेते हैं। Fat smile, fat smile with, fat smile on, fat smile over, fat smile round. तो यहाँ पर जो आंसर होगा पहले वो देखो, आंसर जो हो जाएगा ना वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑन होगा इसका सही आंसर। उनतीस का आंसर होगा ऑन। और इसको समझिएगा, fat smile on those who grapple with realities of life, यानी कि किस्मत जो होती है ना उन्हीं पे, उन्हीं से खुश होती है, उन लोगों से खुशती है, है ना, यानी उन लोगों पे मुस्कुराती है जो, जो जीवन को, जीवन की जो सच्चाई होती है, जीवन की सच्चाई उसके से, उससे, उससे वो क्या करते हैं, मुकाबला करते हैं, ठीक है ना, उससे मुकाबला करते हैं, जीवन उनसे क्या करती है, खुश होती है, उनसे मुस-, उन्हीं से मुस्कुराती है, जो जीवन का सत्य है उनके हिसाब से वे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा ऑन हो जाएगा। चलिए बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। तीस देखते हैं, thirty number question, it won't be hard to convince her. It won't, यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन टैग से क्वेश्चन है तो विल वॉन्ट बना है, इज इजंट बनता है, आर आरंट बनता है, तो यहाँ पे जो है या इसका सही आंसर क्या होगा, option number A will it, it won't, उसी से वॉन्ट बना है, क्वेश्चन टैग का क्वेश्चन है। Question number thirty one, you dash maintain a good health if you keep exercise. तो इसका सही आंसर हो जाएगा यू कैन, इसका सही आंसर हो जाएगा you can. You can maintain a good, good health if you keep exercising. My friend writes novel, my friend writes novel, choose the correct negative sentence. तो यहाँ ध्यान दीजिए, ये एक जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो इसका निगेटिव क्या होगा, तो इसका जो निगेटिव होगा वो हो जाएगा my friends does not write novels, my friends does not wrote novels. तो राइट नॉवेल, राइट नॉवेल, यही ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही हो जाएगा। डू डज के साथ तो रोट लगेगा ही नहीं, है ना, विल का तो कोई चांस नहीं है, कैन का चांस नहीं है, तो my friend does not write novel, option number A सही आंसर है। Question number thirty three, a large number of people have fallen victim dash COVID nineteen. जब हम किसी चीज़ से जो है ना, उम, उम, अ, किसी कोई भी बीमारी फेस करते हैं ना, तो वहाँ हम जो है यूज़ करते हैं ऑफ का। तो यहाँ पर जो है ना option number C is the right answer, यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। A large number of people have fallen victim of COVID nineteen. Choose the incorrect sentence. यहाँ पे he has an NCC officer, incorrect कौन होगा वो देखना है। ही, he is an NCC officer बिल्कुल सही है। Diwali is a happy festival बिल्कुल सही है। Mount Everest is the highest peak in the world, ये भी सही है। तो चलिए गलत कौन है देखते हैं। गलत है do you like the cricket, यहाँ पर जो है ना द लग गया है, ये ध्यान दीजिएगा, क्रिकेट गेम के साथ जो है ना द का यूज नहीं करेंगे, तो ये ही गलत है और ऑप्शन लेकिन यही सही है। क्वेश्चन गलत लिखा हुआ है लेकिन ऑप्शन यही सही है, यानी कि D is a is the right answer.
Thirty five, I dash a book when he came, I dash a week, I dash, sorry, यहाँ पे हो जाएगा आ, will read, had read, read, ये नहीं होगा, आई वॉज रीडिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। I was reading a book when he welcome, जब वो आया मैं बुक पढ़ रहा था, किताब पढ़ रहा था। Choose the correctly spelled word, यहाँ पे स्पेल्ड वर्ड बताना है मेडिसिन का, तो M E D I C I N E, option number D is the right answer. Thirty six का क्वेश्चन आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ से thirty seven to sixty are based on the prescribed text, यानी कि ये सारे बुक से अब लगभग क्वेश्चन दिए हुए हैं थर्टी सेवन से सिक्सटी तक, सिक्सटी तक। तो चलिए उसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, we notice that the mind is lesser the more it gets the more it wants, dash is from. ये कहाँ से लिया गया है, तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से लिया गया है, ठीक है ना। इसका सही आंसर हो जाएगा Indian civilization and culture. Thirty eight, Nanu Kaka love to speak in dash when he was unable to express something in English और हिंदी। नानू काका जो है ना उनको बहुत अच्छा लगता था, यानी कि जब वो बहुत गुस्सा जाते थे तो वो कौन सी भाषा में जो है ना बात करते थे और गाली भी बकने लगते थे, तो मराठी में। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। थर्टी एट का option number A. Thirty nine, civilization has taught us to be more dash with each other. Civilization has taught us to be more dash with each other, ये हो जाएगा civilization has taught us to be more friendly with each other, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, Bertrand Russell was from. Bertrand Russell जो है वो कहाँ से थे, तो बर्ट्रेंड रसेल रसिया से थे या नहीं, बर्ट्रेंड रसेल डायरेक्ट याद रखिएगा ब्रिटेन से थे। बर्ट्रेंड रसेल जो थे वो ब्रिटेन से थे। ऑप्शन नंबर फोर्टी का क्वेश्चन, फोर्टी जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर होगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Doctor Zakir Hussain enter the office of president with, इसका सही आंसर हो जाएगा option number C humility. Dash was not right in his head, dash was not right in his head, तो यहाँ पे, यहाँ पे बोल रहा है कि dash was not right in his head, मतलब कि कौन जो है अपने दिमाग से सही नहीं था। तो आप द अर्थ पढ़े होंगे तो बेंजी के बारे में आप जानते हैं कि वो जो है मंदबुद्धि बच्चा था, वो दिमाग से सही नहीं था। ऑप्शन नंबर ए होगा फोर्टी टू का। And as we and as we and as we walk we make the place that we shall always march ahead, dash is from. ये लाइन कहाँ से लिया गया है, तो आई हैव अ ड्रीम का ये एक लाइन है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Whom will not long continue to offer up their bodies and minds to such happiness, competition, brutality. इसका सही आंसर हो जाएगा brutality, brutality option number D. Without a free dash there can be no free people. Objective question ये सारा बुक से दिया हुआ है, अगर आप बुक पढ़े होंगे ना तो उसका सारा ये ऑब्जेक्टिव आपको समझ में आ रहा होगा कि वो कैसे दिए हुआ है। अब यहाँ जैसे दिए हुआ है without a free dash there can be no free people. अगर प्रेस यहाँ पर जो है ना ये प्रेस, प्रेस हो जाएगा विदाउट अ फ्री प्रेस, अगर फ्री प्रेस नहीं होगा, ठीक है ना, तो हम कैसे फ्री रहेंगे, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
Benjy understood everything about the business of, Benjy understood, अब यहाँ पे जैसे दिया हुआ Benjy understood everything about the business, तो बेंजी क्या चीज़ के बिजनेस के बारे में सब कुछ समझ गया था? तो आपको पता है ना, वो हेंस के बारे में सब कुछ समझ गया था, मुर्गी के बारे में। ये सब सारे प्रोज जो हैं आप ज़रूर पढ़े होंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। The poet waited for the snake because, the poet waited for the snake, poet जो था, कवि जो था, वो स्नैक का वेट क्यों कर रहा था? He had came after he after the snake, क्योंकि वो जो है ना सांप के बाद आया था, इसीलिए वो सोच रहा था कि पहले सांप पानी पी लेगा उसके बाद मैं पीऊँगा, इसीलिए वो उसका वेट कर रहा था और उसे पानी पीने दे रहा था, ठीक है ना। ये स्नैक ही जो है उसी का है, क्या बोलते हैं, क्वेश्चन है। They who keep one another alive can never die be parted sleep. यहाँ पर देख लो, दे, एक minute, hmm, they who keep another, keep one another alive can never die be parted sleep या बी इल। तो देखो यहाँ पर ये होगा बी पार्टेड, ये भी जो है ना, ये भी उसी से है। जब हम लोग sweetest love I do not आप पढ़े होंगे तो उसी में बोलता है, जब वो जा रहा होता है ना उससे दूर अपने, आ, अपने बिलव्ड से, तो कहता है कि जो एक दूसरे में बसे होते हैं, एक दूसरे के दिल में होते हैं, वो कभी अलग थोड़ी होते हैं, है ना। तो option number B is the right answer. 49, a pulse in the eternal mind no less is from, ये लाइन लिया हुआ है द सोल्जर से, ये लाइन जो है द पोयम जो है द सोल्जर उसी से लिया हुआ है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा, इसका क्या आंसर हो जाएगा द सोल्जर, यानी option number A. Question number 50 पे आ गए हैं। Macavity is dash on the scene of crime. Macavity, Macavity, Macavity the mystery cat जो है उसी का ये लाइन है कि मेकाविटी जब भी कहीं पे क्राइम होता था ना तो वहाँ वो नहीं नज़र आता था। Macavity is never on the scene of crime, वह वहाँ मौजूद नहीं होता था, क्राइम करके भाग जाता था, है ना। चलिए, the ghat is littered with, घाट जो है वो क्या चीज़ से पसरा हुआ था, वहाँ क्या चीज़ का ढेर था, तो हाफ बर्न बॉडीज़, मतलब कि हाफ बर्न बॉडीज़ ही होगा ना वहाँ घाट पे, और क्या होगा वहाँ जो है हाफ बर्न बॉडी को जो है फायर हिम का ये लिया हुआ है ये क्वेश्चन, तो उसी में बोलता है कि कुछ जो आग जो है ना, कुछ अपने शरीर में से कुछ भाग को क्या करता है, जलाना भूल जाता है, ठीक है ना। Question number 52, where does the lady lie, वो लेडी कहाँ लेटी हुई थी, कौन कौन लेडी कहाँ लेटी हुई थी। एन एपिटफ जब हम पढ़ेंगे तो उसमें आप देखिएगा ग्रेव यार्ड में एक बहुत ही खूबसूरत लेडी होती है जिसके बारे में पोएम बता रहे होते हैं कि अब इसकी जो खूबसूरती है वो क्या होगी, वैनिशेस हो जाएगी, यानी कि ख़त्म हो जाएगी। और वो लेटी हुई थी, वो मर गई थी, तो कब्रिस्तान में, कब्र में लेटी हुई थी। Who wrote the West, uh, who wrote the Wasteland and Four Quartets, who wrote the Wasteland and Four Quartets, यहाँ पे बोल रहा है वेस्टलैंड एंड फोर क्वार्ट्स किसने लिखा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा T S Eliot. Option number A इसका सही आंसर होगा T S Eliot.
White waterfall could bless dash in their last distress. White waterfall could bless the travellers, option number D, in their last distress. Poem का है, है ना। Dash lived with her grandmother, कौन जो है अपने ग्रैंड मदर के साथ रहा करता था या रहा करती थी? तो कमला दास जो है अपने ग्रैंड मदर के साथ रहती थी। 55 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही answer. The seventeen century, century is the age of, seventeen century किसका एज था? रोमांटिसिज्म का एज नहीं था, इंटेरोगेशन का एज नहीं था। यहाँ पर सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ट्रांजिशन। ये उस टाइम में जो है ना मतलब एटीन सेंचुरी के लगभग लगभग में था, ठीक है ना। तो एकदम परफेक्ट नहीं है, लेकिन हाँ उसी के टाइम एटीन सेंचुरी से कुछ पहले यानी सेवनटीन सेंचुरी कह सकते हैं इसको हम लोग। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। Who wrote the verse line to err to err is human to forgive divine divine. तो यहाँ पर ये लाइन किसने लिखा है बोल रहा है। देखो इंसान जो है ना वो गलती करने का पुतला होता है, वो गलती करता है और भगवान जो है अपने बंदों को क्या करता है, अपने जो उसके जो बनाए हुए इंसान हैं उन्हें वो माफ़ करता है, ठीक है ना। तो ये, ये लाइन लिखा हुआ है अलेक्जेंडर पॉप के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। Who wrote Gitanjali, Gitanjali किसने लिखा है? तो गीतांजलि लिखा है रविंद्रनाथ टैगोर ने। 58 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 59 देखते हैं, the Indian English poetry started in. Indian English poetry जो है ये पूछ रहा है कि स्टार्ट कब हुआ था, तो इंडियन English पोएट्री स्टार्ट हुआ था नाइनटीन सेंचुरी में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा। Dash scholars was known as university wits, dash scholars known as university wits, इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. 61, Kiran, Kiran deals dash sugar, Kiran deals with at by in. तो देखो विद होगा नहीं, है ना, डील्स विद का मतलब होता है निपटारा करना, यानी डील्स इन मतलब होता है व्यापार करना। तो किरण डील्स करती है किससे, किससे व्यापार करती है, मतलब शुगर का, है ना। तो यहाँ पर सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number C is the right answer, यानी 61 का option number C, Kiran deals in sugar. 62 है, the train went by it did not stop, choose the correct combination. यहाँ पे कॉम्बिनेशन बोल रहा है चूज करने के लिए। The train went by, went by while stopping, the train went by without stopping, the train, the train stopping went by without, the train is stopping and then went by. तो इसका सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा the train went by why, the train went by without stopping, है ना। यहाँ पर सही इसका आंसर क्या होगा, 62 का जो है आंसर हो जाएगा B, the train went by without stopping, यानी कि ट्रेन जो है बिना रुके हुए ही चला गया।
Question number 63, he dash arrive tomorrow. यहाँ पे देख लो, यहाँ पर जो है ना ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टुमारो लग गया है ना, तो टुमारो लगा है तो ये चला गया फ्यूचर में, और फ्यूचर में ही के साथ विल लगेगा ना, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, he will arrive tomorrow. I said to him work hard, मैंने उससे कहा कड़ी मेहनत करो, ठीक है। Choose the correct indirect narration, तो वर्क हार्ड कह रहा है, वर्क हार्ड मतलब एडवाइस दे रहा है ना, सलाह दे रहा है, तो I advised him to work hard, बाकी में ऐसा कुछ है नहीं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, I advised him to work hard. 65 देखते हैं, he is capable dash doing this work, choose the correct preposition. He is capable of, यहाँ पर हो जाएगा कैपेबल के साथ ऑफ लगाएंगे, he is capable of doing this work. 66 को देखते हैं, he dash a poem now, now choose the correct. तो यहाँ पर भी ज़्यादा कुछ नहीं समझना, नाउ दिख रहा है ना आपको, यहाँ पर जैसे ही नाउ दिखे ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में चला गया, he is reading a poem now, है ना, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। चूज द करेक्ट सेंटेंस, यहाँ पे करेक्ट सेंटेंस चूज करना है। We must resume our work, work resume our work must be work should be resuming, should be resume our work. तो देखो इसका जो सही आंसर होगा we must resume our work सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन में, अ, इंटरोगेटिव साइन छूटा हुआ है, ठीक है, तो ले, यही क्वेश्चन जो इसका जो सही आंसर होगा ना 67 का ऑप्शन नंबर ए वही सही होगा। हम्म, वी स्टॉप्ड डैश, यहाँ पे वी स्टॉप्ड के साथ लगेगा worked, had work, will work. तो यहाँ पे देखो है ना, एक भर पहले से आ गया है भी थ्री, भी टू के रूप में वी स्टॉप्ड, ठीक है, we to के रूप में एक भर पहले से आ गया है, तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो यहाँ जीरंड का यूज हम लोग करेंगे, यानी कि वी स्टॉप्ड वर्किंग, है ना, option number D. He was struck with, he was struck with, यहाँ पर उसे, यहाँ पर तीर का बात किया जा रहा है, तो ही वाज स्ट्रक विद, यहाँ पर वॉवेल का हम लोग साउंड के हिसाब से जो है एरो के साथ ए या एन का यूज करेंगे, तो he was struck with an arrow, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, है ना, आर्टिकल ए या एन का यूज यहाँ पर होगा। एरो मतलब तीर। Choose the correctly spelled word, यहाँ पे स्पेल्ट वर्ड चूज करना है 70 नंबर क्वेश्चन में कि इसका स्पेल्ट वर्ड सही स्पेलिंग क्या होगा, तो बैगेज, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 70 का option number D. I did not like the dog, choose the correct passive voice. यहाँ पे did not like के साथ जो है ना इस पैसिव वॉइस बनाना है, तो सबसे पहले देखो डिड है ना, तो डिड है यानी कि ये एक्टिव में डिड है, तो पैसिव में क्या होगा, पैसिव में ये वॉज होगा या वर होगा, तो यहाँ पे इज वाला गलत है, यहाँ अब बाकी तीनों में वॉज है। तो देखिए the dog was not kill, kill तो लगेगा नहीं भाई, पैसिव है तो भी थ्री हो जाएगा ना। तो देखो उसके बाद तीसरा में आते हैं, the dog was not killed by me, the dog was not to kill, not to kill होगा ही नहीं, ऊपर से इसमें भी थ्री भी नहीं है, तो सही आंसर क्या होगा, option number C, option number C बिल्कुल सही है, the dog was not killed by me, यानी 71 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है।
72 an enclosure of keeping birds is an enclosure, enclosure जो, अ, यहाँ पर बोल रहा है enclosure of keeping birds, birds को रखने वाला जो, उम, होता है उस, अ, उसको क्या कहते हैं, तो एवियरी कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी, 72 का option number C. The synonym of, the synonym of kind is, synonym क्या होगा, काइंड का सिनोनिम पूछ रहा है क्या होगा, सॉफ्ट होगा, क्रूएल होगा, प्रीटी होगा या ह्यूमन होगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 73 का। A house has been bought by him, a house has been bought by him, choose the correct active voice. A house has been, यहाँ पे देखो ये पैसिव दिया हुआ है तो हैज बीन है यानी हैव या हैज आपको देखने को मिलेगा। इज होगा नहीं, मे होगा नहीं, हैड होगा नहीं, यानी दिख गया ना आपको option number B, he has bought a house. Have has, has been है या हैव बीन रहता तो वो हैव या हैज ही देखने को मिलता, इज मे हैड कैसे दिख जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका हेल्पिंग वर्ब से ही आपका एक्टिव से पैसिव में आप चेंज कर लोगे लगभग क्वेश्चन, है ना। तो 71 का जो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब जो है याद रखें। चलिए तो 74 का जो है वो क्या हो गया सही answer, he has bought a house, option number B. 75 the antonym, antonyms of borrow, borrow का एंटोनिम्स क्या होगा, तो इसका बोरो का एंटोनिम्स हो जाएगा लेंड, यानी कि option number C. 76 Manoj is proud dash his wealth, Manoj is proud, Manoj is proud of his wealth, है ना। इसका 76 का आंसर हो जाएगा प्राउड के साथ ऑफ लगाएंगे, option number B. He dash teaching for 10 years, he dash teaching, he has been teaching for 10 year, option number A. 77 का option number A. Choose the odd, odd one, यहाँ पे चूज द ओड वन करना है, मतलब सा बाकी कौन है जो ये चारों में से अलग है, तो इन चारों में से मिल्क जो है ना वो अलग है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। बाकी ये तीनों एक जैसे हैं, है ना, अनाज हैं। Sometimes it dash heavily, choose the correct option, rains, तो sometime it's rains, it rains heavily, यानी ऑप्शन नंबर ए। 79 का ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। Mumps is a dangerous, mumps क्या है, तो मम्स एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है, यानी कि 80 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा डिजीज, सी, 80 का सी हो जाएगा। 81 he lives in a house, he lives in a small house, option number B सही होगा, 81 का हो जाएगा option number B. She insist that leaving immediately, choose the correct, she, she insist on leaving, for leaving, by leaving, with leaving. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि 82 का सही आंसर क्या होगा, तो 82 का जो आंसर होगा वो होगा इंसिस्ट के साथ हम ऑन का यूज करेंगे, option number A, she insist on leaving immediately.
You have to dash it, choose the correct option, you have to accept it, है ना। ऑप्शन नंबर ए, 83 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Do not walk, choose the correct option, bread and butter, देखो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, option number B सही आंसर होगा इसका। बाकी कुछ नहीं होने वाला, ब्रेड एंड बटर होगा नहीं, बाय एंड बाय होगा नहीं, head and head to hand to hand भी नहीं होगा। 84 की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। हम्म। इसका मतलब एक एक करके हो जाता है यहाँ पर, इसका मतलब बाई टू बाई का मतलब हो जाता है एक एक करके, तो वो भी होगा नहीं, हैंड टू हैंड भी होता है, होगा ही नहीं, ब्रेड एंड बटर भी नहीं होगा, तो यही बचा option number B. Option number B जो है 84 का सही है। फिर से आ गया question from 85 to 100 are based on the prescribed text. यहाँ पर फिर से जो है ना बुक से पूछा हुआ क्वेश्चन है 85 से 100 तक। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है a certain degree of physical harmony and comfort is necessary is from. ये लाइन कहाँ से लिया गया है? तो ये लाइन जो है ना लिया गया है भारत इज माई होम से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा 85 का। India through a traveller's eye is, India through a traveller's eye क्या है? तो देखो अ शॉर्ट स्टोरी है, नहीं है, अ नॉवेल एक्स, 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 एक्सपर्ट है, नहीं है, एक्सेप्ट है, एग्जैक्ट है, नहीं है, एन ये भी नहीं है, और बच गया अ पॉलिटिकल स्टोरी। तो देखो ये भी आ, सही आंसर नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे ट्रैवलॉग हो सकता था आंसर, ठीक है ना, लेकिन अ पॉलिटिकल स्टोरी, बाकी देखो ये तीनों तो बिल्कुल भी नहीं है, ये तीनों तो है ही नहीं, ठीक है। तो बच कौन गया? अ पॉलिटिकल स्टोरी, तो इसी पे आप सही कीजिएगा, इसी को option number C. The Negro still find himself in exile. The Negro still find himself in exile. Choose the correct option. In other people's land, in Canada, in Australia. तो देखो कनाडा ऑस्ट्रेलिया में नेग्रो क्या करने जाएंगे, उनके अपने धरती पर ही वो क्या प्रवासी के जैसे रहते, रहते थे, तो इन हिज ओन लैंड हो जाएगा इसका सही आंसर, है ना। नेग्रो वाला जो आई हैव अ ड्रीम है उसको पढ़ोगे तो आपको समझ में, उसको आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि वो अपने ही धरती पे उनके साथ जो है अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता था, वे लोग अपने राइट के लिए लड़ रहे थे। 88. Our attitude toward those outside our herd is dash. Choose the correct option. Hostile, fab-, uh, favorable, friendly, warm. तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हॉस्टाइल, यानी कि हमारा खुद का जो व्यवहार होता था ना दूस-, होता है दूसरों के प्रति, जैसे अपने क्षेत्र से कोई नहीं है, इस टाइप से जो डिफरेंट होते हैं हमसे, हमारा व्यवहार उनके साथ हॉस्टाइल होता है, मतलब थोड़ा सा, उम, अलग होता है, अच्छा नहीं होता है, है ना, विपरीत होता है। India's glory is that its civilization has remained. India की खूबसूरती है कि यहाँ की सभ्यता अभी तक क्या है, इमूवेबल है, यानी कि 89 का ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, अडिग है।
Nanu Kaka was the narrator of, Nanu Kaka जो है वो narrators, Nanu Kaka was the narrators, Nanu Kaka narrators के क्या थे? तो नानू काका नैरेटर्स के मेटरनल अंकल थे, मैटरनल अंकल थे, मामा थे। और पिंच ऑफ स्नफ का जो है ये क्वेश्चन है। Who says that every atom of blood is the same in all human being? कौन कहता है कि इंसान के अंदर के, इंसान का सभी, सभी लोगों का जो शरीर है वो एक ही एटम से बिलोंग करता है, एक ही एटम से बना है, है ना। तो रूपर्ट ब्रूक कहते हैं या टी एस एलियट कहते हैं या वॉल्ट विटमैन कहते हैं या फिर डी एच लॉरेंस कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वॉल्ट विटमैन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी वॉल्ट विटमैन कहते हैं। Keats is a dash poet. Keats जो है कैसे पोएट थे? तो किट्स जो है वो एक रोमांटिक पोएट थे। किट्स एक रोमांटिक पोएट थे, याद रखिएगा, है ना, John Keats. Dash is, dash is an inscription of a tomb in the memory of dead, an epitaph. इसका सही आंसर क्या होगा? एन एपिटफ का, एन एपिटफ जो पोयम है उसी का क्वेश्चन भी है। तो एन एपिटफ क्या था? तो इज़ एन इंस्क्रिप्शन, एक शिलालेख, एक लेख था जो पत्थर पे लिखा जाता है, है ना। तो वो लेख जो है ये इंस्क्रिप्शन, ये एन एपिटफ जो है जब कोई मर जाता है ना तो उसके कब्र पे जो है एक पत्थर पे जो हम कुछ उसके उनके उसको याद करके लिख देते हैं उसका, है ना, जन्म और मृत्यु डेट वगैरह, तो वही वही जो लिखा हुआ होता है ना पत्थर पे उसी को कहते हैं एन एपिटफ, है ना, उसी पत्थर को। तो ये एन एपिटफ जो है इज़ एन इंस्क्रिप्शन, एक लेख है, ठीक है, याद रखिएगा। The soldier belong to, the soldier belong to, तो the soldier belong to England. The soldier poem जो है वो कहाँ, कहाँ, किसके, किस देश के बारे में बात हुआ था उस पोएम में? तो इंग्लैंड के बारे में बात हुआ था, तो इसका सही आंसर जो है इंग्लैंड ही होगा। Who wrote Fire Hymn? Fire Hymn किसने लिखा है? तो फायर हिम लिखा है दारूवाला ने, के की एन दारूवाला ने इस पोएम को लिखा है। He lifted his head from his drinking as cattle do dash is from. तो देखो एक पशु के जैसे जो है ना पानी पीने के बाद अपने सर को ऊपर करके ऐसे ऐसे हिलाता था, है ना, ऐसे करता था। वो कौन करता था? तो वो करता था, ये मतलब ये, ये लाइन जो है ना वो कहाँ से है? तो वो है snake, snake do snake is from, है ना, स्नैक ऐसा करता था, सांप। English use since A D fifteen is called. Fifteen, fifteen hundred A D से जो इंग्लिश यूज हो रहा है उसे बोल रहा है कि क्या कहते हैं, है ना। 97 का आंसर हो जाएगा, आइए नीचे मॉडर्न इंग्लिश, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा मॉडर्न इंग्लिश। फिफ्टी, फिफ्टीन हंड्रेड के बाद से जो है मॉडर्न इंग्लिश का जो है <clears throat> मॉडर्न इंग्लिश यूज हो रहा है।
मतलब स्टार्टिंग हुआ था। The great vowel shift took place during, the great vowel took place took, the great vowel shift took place during 98 जो है ना, इसका आंसर हो जाएगा मिडिल English में। एक मिनट, मिडिल English यानी मिडिल English में क्या होता है, द ग्रेट वॉवेल शिफ्ट कहने का मतलब है वॉवेल शिफ्ट होने लगा था, यानी कि लोग जो है ना मिडिल English के बाद जो है ना वॉवेल को अलग-अलग तरीके से अलग-अलग साउंड में बोलना स्टार्ट कर दिए थे। इसका मतलब ये है, ठीक है ना, याद रखिएगा। इसका मतलब है लोग अलग-अलग तरीके से उसको जो है ना प्रोनाउंसिएशन करने लगे थे। तो चलिए 98 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दो क्वेश्चन और बच गया है। हु रोट द लोटस, यहाँ पे बोल रहा है लोटस किसने लिखा है, लिखा है तो Toru Dutt, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। 99 का हो जाएगा option number B. Last question है, new varieties of English is called, English के नई वैरायटी को क्या कहते हैं, तो अमेरिकन English कहते हैं, option number B. Thank you very much. सारा क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिया है, उसके सारे आंसर को हम लोगों ने दे, देख लिया है। कोई भी अगर आपको डाउट हो तो आप मेरे WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया है, आप उस पर जो है मैसेज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। आपको मेरा video कैसा लगा, अ, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और, अम, comment कीजिए और लाइक कीजिए और share भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोग देख सके, उन्हें भी जो है इससे हेल्प मिल सके, और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए तो मिलते हैं फिर अगले video में। Thank you very much.